Hello everyone, constitutionofindia कर रहे थे, जिसमें quickrevision के तहत हम आर्टिकल नंबर टू तक कर चुके हैं। आर्टिकल नंबर थ्री को करते हैं इस वीडियो में। हमारा आर्टिकल नंबर थ्री जो है वो बताता है formation of new states and alteration of areas, boundaries और नेम्स ऑफ एग्जिस्टिंग state. मतलब कि कोई नया राज्य बनाना है या फिर कोई एग्जिस्टिंग राज्य है, पहले से कोई राज्य है तो उसकी एरिया को कैसे कम या अधिक किया जाए, उसकी बाउंड्रीज को कैसे आपका शिफ्ट किया जा सकता है या फिर उसके नाम को कैसे बदला जा सकता है, उसके बारे में बता रहा है। तो इसके लिए जो है ये पावर पार्लियामेंट को दी गई है कि पार्लियामेंट में बाय लॉ, पार्लियामेंट लॉ के द्वारा form a new state by separation of territory from any state और by uniting two और मोर स्टेट्स और पार्ट्स ऑफ state और by uniting any territory to of part of state. मतलब कि क्या बोल रहा है कि ये जो है कि पार्लियामेंट क्या कर सकता है कि नया राज्य बना सकता है। तो वो बना कैसे सकता है, दो राज्यों को मिला करके एक नया राज्य बना सकता है या फिर किसी एक राज्य को उसको तोड़ करके नया राज्य बना सकता है। जिस तरीके से भी ये करना चाहे उस तरीके से कर सकता है। या फिर आपका बोल सकते हैं कि एक यूनियन टेरिटरी को एक राज्य से मिला करके नया राज्य बना सकता है। तो ये फॉर्मेशन के बारे में बता रहा है कि ये पार्लियामेंट क्या कर सकता है, फॉर्म कर सकता है। इसी तरीके से देखते हैं कि increase the area of existing state, मतलब पार्लियामेंट जो है कि किसी आपका state है उस state का राज्य का एरिया को बढ़ा सकता है या diminish the area of any state, या फिर क्या कर सकता है पार्लियामेंट, कोई एक राज्य है उसकी एरिया को कम कर सकता है, छोटा कर सकता है। Alter the boundaries of any state, मतलब कि कोई एक राज्य है उसकी बाउंड्री को शिफ्ट करना चाहे तो वो भी कर सकता है। Alter the name of any state, मतलब कोई एक राज्य है उसका जो आप बोल सकते हैं कि उसकी जो आपका नाम को बदलना चाहे तो ये पार्लियामेंट के पास पावर है कि वो इसके नेम को, किसी राज्य का नाम को बदल सकता है। तो ये सारे चीज़ें थी हमारे आर्टिकल्स और उनके सब clause A B C D E. इनको हम फिदा के ये से याद रखते हैं, जैसे F, F for formation, I, I for increase और D, D for diminish, A, A for alteration and alteration of the boundaries and E फिर से डबल ए होता है तो ए में फिर आप ले लेंगे कि अल्टर the name. तो इस तरीके से हम फिदा नेम इसका याद रखते हैं, जिसमें हमारा F I double F I D double A, इस तरीके से हम इसको याद रख लेंगे। तो ये है। और नीचे इसके लिए है कि ये जो है पार्लियामेंट के पास तो ये पावर है, लेकिन ये करने से पहले पार्लियामेंट को क्या करना होगा कि प्रेसिडेंशियल रिकमेंडेशन की ज़रूरत होगी। मतलब कि प्रेसिडेंट के रिकमेंडेशन के बिना ये पार्लियामेंट में ये आपका जो है बिल नहीं लाई जा सकती है। मतलब कि प्रायर प्रेसिडेंशियल रिकमेंडेशन की ज़रूरत है। और दूसरी चीज़ ये है कि प्रेसिडेंट जो है ये जो आपका बिल होगा इसको कंसर्न्ड राज्य के पास भेजेगी। मतलब कि जिस राज्य का एरिया को कम अधिक करना है या फिर जिस राज्य का एरिया को नेम को बदलना है उस राज्य को ये जो बिल होगा वो एज ए रेफरेंस उनको सेंड करेगी। बट उनका जो रेफरेंस के बाद में जो आपका बोलेंगे कि वहाँ से जो रिस्पॉन्स आएगा वो पार्लियामेंट के लिए आप कंपलसरी नहीं होगा। तो ये आपका होता है। और जो वहाँ से जो रेफरेंस के लिए वो टाइम जो गिवन होगा ये आपका प्रेसिडेंट ही क्या करेंगे कि टाइम उसको रीजनेबल टाइम गिवन डिसाइड करके बताएंगे कि इतने दिनों में आपको ये बिल रिटर्न भी करना है राज्यों को। तो ये सब आपका है हमारा आर्टिकल नंबर थ्री का। वही चीज़ आपका एक्सप्लेनेशन यहाँ लास्ट के लाइन में गिवन है। Provided that the no bill for the purpose shall be introduced in either house of the parliament except on the recommendation of the president and unless where the proposal contained in the bill affect the area boundary or names of any state, the bill has been referred to the referred by the president to legislature of the state for expressing its view thereon within such period as may be specified in reference or within such period as President may allow and period so specified or allowed has expired. ये था हमारा आर्टिकल नंबर थ्री। तो बस इस वीडियो में इतना ही। आगे के वीडियो में हम आर्टिकल सारे articles one by one cover करेंगे। Thank you.